नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपकी अपनी YouTube channel पर। तो दोस्तों ctet शिक्षक भर्ती के रिजल्ट को लेकर फाइनली आप सबके लिए बहुत बड़ी खबर इस समय की निकल के आ रही है रिजल्ट जारी करने को लेकर। और दोस्तों, जो रिजल्ट में देरी होने का जो कारण था वो नॉर्मलाइजेशन को था। इसको लेकर कल शाम को सीबीएसई बोर्ड की बैठक भी हुई थी दोस्तों, जिसमें कि नॉर्मलाइजेशन को इसमें लागू किया गया है। काफ़ी सारे यूट्यूब चैनल आपको बता रहे होंगे कि नॉर्मलाइजेशन लागू नहीं होगा, लेकिन दोस्तों इसमें नॉर्मलाइजेशन को लगाया गया है। इसकी वजह से 90 से कम अंक वाले छात्र को भी पास कर दिया गया है। तो नॉर्मलाइजेशन का क्या यहाँ पर दोस्तों आपको बेनिफिट है, रिजल्ट कैसे चेक करना है, आपको कौन सी वेबसाइट से चेक करना है, पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो को पूरा जरूर देख लेना। साथ में दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आपसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। चैनल पर आपको ctet शिक्षक भर्ती की पल पल की अपडेट है वो देखने को मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले थोड़ी हम बात कर लेते हैं नॉर्मलाइजेशन को लेकर। नॉर्मलाइजेशन का जो प्रयोग किया गया है, नॉर्मलाइजेशन के यूज के बाद जो आपकी कट ऑफ बन रही है दोस्तों, वो आपकी कुछ इस प्रकार से कट ऑफ है। एसटी कैटेगरी में 70 नंबर वाले छात्र को ctet पास कर दिया गया है। सामान्य कैटेगरी में पिचासी, ओबीसी में 80 और एससी में 75 नंबर वाले छात्रों को पास किया गया है। ये नॉर्मलाइजेशन इसमें लागू किया गया है क्योंकि तीन प्रकार से आपका पेपर आया था, तीन पे जो है डिवाइडेशन किया गया है तीन भागों में, कठिन शिफ्ट, आजा जो आसान शिफ्ट है और एक मध्यम शिफ्ट है। इसके आधार पर आपका जो है नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला इसमें लगाया गया है। और नॉर्मलाइजेशन से दोस्तों आपके जो है नंबर 10 से 12 नंबर प्रत्येक छात्र के बढ़ गए हैं, तो ये भी अच्छी खबर है। ctet का रिजल्ट आपको दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा। सब्जेक्ट वाइज आपको यहाँ पर मार्क दे रखे हैं, सभी सब्जेक्ट के आपने कितने अंक हासिल किए हैं, पूरी जानकारी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। प्राइमरी स्टेज और एलिमेंट्री स्टेज के लिए आपकी परीक्षा का आयोजन करवाया जाता है। अब चलिए दोस्तों रिजल्ट की बात कर लेते हैं। रिजल्ट आपको कैसे चेक करना है, केंद्रीय शिक्षक पात्रता का जो रिजल्ट है दोस्तों, ctet का रिजल्ट है वो आपको C TET N I C dot in पर देखने को मिल जाएगा। ऑफिशियली वेबसाइट पर आप अपना रिजल्ट है वो चेक कर सकते हैं। चलिए दोस्तों ऑफिशियली वेबसाइट पर चलते हैं, वहाँ पर आपके रिजल्ट को लेकर क्या अपडेट है। आपकी ctet की जो आंसर की आई थी वो 1 फरवरी को आई थी और आंसर की के 7 दिन के अंदर रिजल्ट है वो जारी हो जाता है, जबकि दोस्तों 7 दिन से ज़्यादा समय हो चुका है। काफ़ी सारे स्टूडेंट को इंतजार था रिजल्ट का कि 15 फरवरी को आएगा, लेकिन 15 फरवरी को भी नहीं आया दोस्तों। अब आपका रिजल्ट जारी करने को लेकर इस समय की बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है। चलिए चलते हैं ऑफिशियली वेबसाइट पर। तो दोस्तों ऑफिशियली वेबसाइट पर आ चुके हैं, इसी पर आपका ctet का रिजल्ट है वो जारी किया जाएगा। और अभी दोस्तों आपकी लिंक है वो एक्टिवेट किसी भी समय की जा सकती है। जी हाँ दोस्तों, किसी भी समय आपका ctet का रिजल्ट है वो आ सकता है। और आज आपका 100% रिजल्ट आएगा दोस्तों, शाम 5 बजे से पहले ही आपका रिजल्ट आ जाएगा दोस्तों, क्योंकि हिंदुस्तान टाइम्स ने थोड़ी देर पहले ही अपडेट किया कि ctet का रिजल्ट है वो थोड़ी देर बाद ही आपको देखने को मिल जाएगा। और आंसर की भी आपकी रिजल्ट के साथ ही जारी की जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आंसर की आपके रिजल्ट के साथ ही आएगी, फाइनल आंसर की, जिसमें कि आपको 2 से 3 अंक प्रत्येक शिफ्ट के बढ़ने वाले हैं और नॉर्मलाइजेशन से 8 से 10 अंक अलग से बढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बेनिफिट हो रहा है, 10 से 12 नंबरों की बढ़ोतरी हो रही है, जो कहीं ना कहीं अच्छी खबर है। जिन छात्रों के सत्तर या अस्सी नंबर थे उनका भी ctet पास हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर नंबर आपके बढ़ोतरी हो जाएगी। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना। रिजल्ट आती मैं तुरंत अपडेट करूंगा। जय हिंद, वंदे मातरम।